Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
HINDI GYAN GANGA DHARA में पुनः स्वागत है। चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब और लाइक करें। आज हम शुरू करते हैं मनोविज्ञान एवं पेडागॉजी से 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों को और अपने ज्ञान को परखें कि आपकी तैयारी 22 दिसंबर को होने वाली यूपीटीईटी के लिए कितनी सटीक है। तो बिना समय गंवाए हम शुरू करते हैं पहला प्रश्न। लेकिन शुरू करने से पहले आपसे इतना कहना चाहूँगा कि चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब, लाइक व शेयर जरूर करें। आपका अपना साथी HINDI GYAN GANGA DHARA। पहला प्रश्न, उपलब्धि प्रेरक एक प्रेरक है। उपलब्धि प्रेरक एक प्रेरक है। कैसा प्रेरक है? तो उपलब्धि प्रेरक एक मनोवैज्ञानिक प्रेरक है। अचीवमेंट मोटिव जो होता है वो शारीरिक न होकर एक मनोवैज्ञानिक प्रेरक होता है। प्रश्न संख्या दो, ऐसा प्रेरक जिसका अनुमान व्यक्ति के व्यवहार से किया जा सके परंतु व्यक्ति उसकी उपस्थिति का अनुभव नहीं करता है उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? तो जब उपस्थिति का अनुभव नहीं करेगा, उपस्थिति का अनुभव नहीं करता है तो वो प्रेरक हो जाता है अचेतन प्रेरक। विकल्प बी सही। तीसरा, भूख एक प्रेरक है। कैसा प्रेरक है भूख? आप बताइए। प्राइमरी, सेकेंडरी, अर्जित, अचेतन। तो भूख एक प्राथमिक प्रेरक है। विकल्प बी सही। नेक्स्ट प्रश्न, भूख किस प्रकार का अंतर्नोद है? भूख किस प्रकार का अंतर्नोद है? तो भूख एक धनात्मक अंतर्नोद है। विकल्प ए सही। मास्लो के, मास्लो के आवश्यकता पदानुक्रम सिद्धांत के अनुसार सबसे अंत में कौन सी आवश्यकता पूरी होती है? मास्लो ने जो मांग सिद्धांत दिया था उसके अनुसार पहली कौन सी पूरी होती है? तो इसमें देख के बताएं, इसमें सम्मान, आत्मयथार्थता, सुरक्षा, सामाजिक, इसमें कौन सा पूरा होता है? तो इसमें पूरा होता है विकल्प बी सही। विकल्प बी सही, आत्म यथार्थता, सेल्फ ट्रांसेंडेंशन, आत्म यथार्थता।
शरीर, शारीरिक आवश्यकता के कारण उत्पन्न शारीरिक स्थिति को कहते हैं। तो शारीरिक आवश्यकता के कारण, शारीरिक आवश्यकता के कारण उत्पन्न शारीरिक स्थिति को अंतर्नोद ड्राइव कहते हैं। अंतर्नोद, इसे इंग्लिश में ड्राइव कहते हैं। मास्लो के अनुसार सबसे पहले आवश्यकता पूरी होती है, किसकी आवश्यकता पूरी होती है? तो सबसे पहले फिजिकल नीड होता है। फिजिकल नीड मतलब शारीरिक, दैहिक, फिजियोलॉजिकल नीड। इसमें क्या हो जाएगा? विकल्प बी सही, फिजियोलॉजिकल नीड। अचेतन प्रेरक का महत्व सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो अचेतन अनकॉन्शियस मोटिव का जो प्रेरक था वो सबसे पहले प्रतिपादित किया गया था फ्रायड के द्वारा। बायोलॉजिकल या फिजिकल आवश्यकताओं से उत्पन्न अंतर्नोद को क्या कहते हैं? जैविक या शारीरिक आवश्यकताओं से उत्पन्न अंतर्नोद को क्या कहते हैं? तो विकल्प इसमें सही होता है सी, प्राथमिक अंतर्नोद। किसी प्राणी की ऐसी स्थिति या अवस्था जो व्यवहार को लक्ष्य की ओर निर्देशित करता है उसे कहते हैं। जो व्यवहार को लक्ष्य की ओर निर्देशित करे ऐसी अवस्था को हम प्रेरणा कहते हैं। बिना प्रेरणा का कोई काम नहीं हो सकता, प्रेरणा ही आपको काम करने के लिए तत्पर करती है। निम्नलिखित युग्म में से कौन सा युग्म असत्य है? भूख शारीरिक अंतर्नोद है, उपलब्धि प्रेरक जन्मजात प्रेरक है, आक्रामकता प्रेरक अर्जित प्रेरक है, क्रोध संवेग। तो इसमें कौन सा युग्म असत्य है? तो इसमें असत्य युग्म हो जाएगा बी, उपलब्धि प्रेरक जब जन्मजात प्रेरक नहीं है। बारहवां प्रश्न, आवश्यकताओं के पदानुक्रमिकता का उल्लेख सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया था? तो सर्वप्रथम आवश्यकताओं का मांग सिद्धांत सबसे पहले पूर्ण किया गया था मास्लो के द्वारा, विकल्प डी सही। तेरहवां प्रश्न, व्यवहार में परिवर्तन करना सिखाता है, सीखना है। व्यवहार में परिवर्तन करना सीखना है, विकल्प सी अपेक्षाकृत सीखना है। S O R, S O R कारक निम्न में से किसकी देन है? तो एस ओ कारक देन है वुडवर्थ की, विकल्प डी सही।
संबंधवाद का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो संबंधवाद का सिद्धांत थॉर्नडाइक ने प्रतिपादित किया था। गेस्टाल्टवादियों ने परिस्थिति के सही प्रत्यक्षीकरण को क्या कहा है? गेस्टाल्टवादियों ने सही प्रत्यक्षीकरण को क्या कहा है? तो इसने गेस्टाल्टवादियों ने सही प्रत्यक्षीकरण को अंतर्दृष्टि कहा है, विकल्प सी सही। थॉर्नडाइक मनोवैज्ञानिक थे। थॉर्नडाइक कहाँ के मनोवैज्ञानिक थे? तो थॉर्नडाइक मनोवैज्ञानिक थे अमेरिका के। स्किनर 1938 में नैमित्तिक अनुबंधन संबंधी प्रयोग किस पर किया था? मतलब स्किनर ने अपना प्रयोग किस पर किया था? तो स्किनर ने अपना प्रयोग चूहे पर किया था। नैमित्तिक अनुबंधन को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो नैमित्तिक अनुबंधन को हम क्रिया प्रसूत सिद्धांत के नाम से भी जाते हैं, क्रिया प्रसूत अनुबंधन के नाम से भी जाने जाते हैं। पुरस्कार एवं दंड एक प्रकार के हैं। पुरस्कार एवं दंड एक प्रकार के हैं क्या? बाह्य प्रेरणा। पुरस्कार एवं दंड क्या है? एक बाह्य प्रेरणा है। इक्कीसवां प्रश्न, एक कार्य के सीखने का दूसरे कार्य के सीखने पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता तो इस प्रशिक्षण स्थानांतरण को क्या कहते हैं? इस प्रशिक्षण स्थानांतरण को क्या कहते हैं? चारों विकल्प देखिए। इस प्रशिक्षण स्थानांतरण को हम कहते हैं शून्य प्रशिक्षण स्थानांतरण, शून्य प्रशिक्षण स्थानांतरण। अंतर्दृष्टि का प्रवर्तक कौन माना जाता है? तो अंतर्दृष्टि का प्रवर्तक कौन माना जाता है? कोहलर को। अंतर्दृष्टि का प्रवर्तक कोहलर को माना जाता है। अनुबंध, अनुबंधन प्रयोग में केवल अनुबंधित उद्दीपक के उपस्थित करने पर होने वाली अनुक्रिया को कहते हैं। होने वाली अनुक्रिया को क्या कहते हैं? तो विकल्प बी सही होता है, अनुबंधित अनुक्रिया। निम्नलिखित युग्म में से असत्य युग्म कौन सा है? बहुत ही महत्वपूर्ण है, चौबीसवां प्रश्न देखिए। तो स्किनर ने चूहे पर प्रयोग किया, यह सही है। थॉर्नडाइक ने बिल्ली पर प्रयोग किया, यह सही है। पावलोव ने कुत्ता पर प्रयोग किया, विकल्प डी गलत होता है। पच्चीसवां प्रश्न, प्रथम अवस्था में सीखे गए कार्य के परिणाम स्वरूप दूसरे कार्य को सीखना कठिन हो जाए तो यह प्रति स्थानांतरण के हो जाता है किसके? चारों विकल्प देखकर बताइए। तो इसमें विकल्प बी सही होता है, निगेटिव निषेधात्मक। ऐसा व्यवहार जो ज्ञात एवं निश्चित उद्दीपकों द्वारा होते हैं उन्हें कहते हैं, क्या कहते हैं उन्हें? प्रतिकृत व्यवहार। क्या कहते हैं उन्हें? प्रतिकृत व्यवहार। थॉर्नडाइक के प्रयोग में बिल्ली के लिए पुरस्कार स्वरूप था, मतलब थॉर्नडाइक ने बिल्ली को क्या पुरस्कार देते थे अपने प्रयोग में? तो उसका प्रयोग था भोजन।
अट्ठाईसवां प्रश्न, निम्नलिखित युग्म में से असत्य युग्म कौन सा है? चारों विकल्प देखकर बताएं। निषेधात्मक पुनर्बलन, गाली देना, शारीरिक प्रेरणा, निद्रा, बाह्य प्रेरक पुरस्कार, आंतरिक प्रेरक वेतन। तो इसमें हो जाता है विकल्प डी सही, आंतरिक प्रेरक वेतन। पावलोव के अनुबंध के प्रयोग में चारों विकल्प में कौन सा सही है? तो पावलोव के प्रयोग के अनुबंध में विकल्प बी सही होता है, पहले ध्वनि उसके पश्चात भोजन चूर्ण प्रस्तुत किया गया था, विकल्प बी सही। अंतिम प्रश्न, थॉर्नडाइक का अधिगम सिद्धांत निम्नलिखित में से किस रूप में जाना जाता है? थॉर्नडाइक का अधिगम सिद्धांत निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो थॉर्नडाइक का सिद्धांत प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत के रूप में जाना जाता है। इस तरह से वीडियो संपन्न होता है। चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब, लाइक व शेयर करना ना भूलें।